अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था अंगूर पे, वो हरा अंगूर था। तो काफ़ी लोगों ने ये पूछा है कि क्या काला अंगूर खा सकते हैं, तो आज हम रिव्यू करेंगे काला अंगूर का, ठीक है। ये मैंने काला अंगूर लिया हुआ है, कितना लिया हुआ है? 100 ग्राम। 100 ग्राम काला अंगूर लिया हुआ है, क्योंकि 100 ग्राम काला अंगूर में आपको 18 ग्राम कार्बोहाइड्रेट मिल जाएगा। काला अंगूर का भी ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो 53 होगा, 53 के आसपास है, ठीक है। तो इसमें बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट है, 100 ग्राम में 18 ग्राम कार्बोहाइड्रेट है। और सबसे ख़ास बात क्या है कि इसमें फ्रुक्टोज से ज़्यादा इसमें आपको ग्लूकोज मिलेगा। तो जैसे ही आप इसको खाएंगे तो आपके ब्लड में घुल के और आपका शुगर लेवल बढ़ा सकता है। तो इसलिए 100 ग्राम से ज़्यादा काला अंगूर मत खाइए, लेकिन सिर्फ काला अंगूर खाएंगे तो भी आपका शुगर बढ़ा सकता है। तो आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि काला अंगूर को कैसे आप खा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर anupam ghose है, मैं एक diabetes Coach हूं और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं 100 ग्राम काला अंगूर का, ठीक है। आज मैं आप लोग को बताऊंगा कि काला अंगूर को कैसे आप खा सकते हैं। उसका पहले एक random blood sugar level check करते हैं। आज मैंने 3 अंडे का ऑमलेट खाया था जिसमें चीज़ भी मिला था, तो चीज़ ऑमलेट आप कह सकते हैं, और एक कप चाय भी पिया था, ठीक है। तो 3 घंटा हो चुका है मेरे को, आ, चीज़ ऑमलेट खाए हुए, और आप देख सकते हैं कि अभी जो टाइम हो रहा है तकरीबन 12:30 बज गए, 12:27 है टू बी एग्जैक्ट। तो अभी मैं एक ब्लड शुगर चेक करने जा रहा हूँ और ये मेरा रैंडम ब्लड शुगर होगा, ठीक है। ये मेरा रैंडम ब्लड शुगर होगा। तो पहले random blood sugar level check करते हैं। ओके, ये ग्लूकोमीटर तैयार हो गया। एक क्लिक किया, खून भी आ गया है और ये काउंटडाउन शुरू। तो आप देख सकते हैं कि मेरा जो अभी रैंडम ब्लड शुगर है, ये देखिए, ठीक है, रैंडम ब्लड शुगर 112 है अभी। <clears throat> और अभी मैं 100 ग्राम अंगूर खाऊंगा। तो सबसे पहले इसको साइड कर देते हैं, टाइम देखते रहिएगा, ये टाइम देखिए, ठीक है। 100 ग्राम अंगूर, अगर आप काला अंगूर भी खाएंगे तो आपकी शुगर बढ़ेगा। तो इसको मैं आज एक और तरीका सिखाऊंगा कि कैसे आप खा सकते हैं। इसमें सिर्फ और सिर्फ कार्बोहाइड्रेट है, तो आप मुझे इसको मिलाना है फैट और प्रोटीन के साथ, ठीक है। तो मेरे पास है ये कोकोनट मिल्क, इसमें सिर्फ और सिर्फ फैट मिलेगा। अगर मैं 100 ग्राम, आ, 100 एम एल की बात करूं तो 100 एम एल में आपको प्रोटीन 1.5 ग्राम मिलेगा, कार्बोहाइड्रेट आपको 2 ग्राम मिल जाएगा और फैट जो है आपको 18 ग्राम मिलेगा। तो ये एक बहुत ही अच्छा सोर्स है फैट का, तो इसको मैं इसके साथ मिलाऊंगा। साथ ही साथ मेरे पास एक वे प्रोटीन है, ये वे प्रोटीन है, इसमें आपको फैट मिलेंगे 2.1 ग्राम, कार्बोहाइड्रेट 3 ग्राम मिलेगा और प्रोटीन जो है 27.6 ग्राम एक स्कूप में, ठीक है। तो ये प्रोटीन का सोर्स हो जाएगा। हालांकि इसमें भी थोड़ा बहुत कार्बोहाइड्रेट है, इसमें भी थोड़ा बहुत कार्बोहाइड्रेट है। तो आप समझ लीजिए कि इसमें 18 है, इसमें 2 है और इसमें 3 है, तो 23 ग्राम कार्बोहाइड्रेट इस पूरे डिश में होगा और 27 ग्राम के आसपास प्रोटीन होगा और 18 से 20 ग्राम के आसपास फैट होगा। तो इसको एक स्कूप मिलाते हैं पहले, ठीक है। और ये एक कंप्लीट मील हो जाएगा आपका। ये एक स्कूप लिया मैंने और इसमें डाल दिया, ठीक है। और इसमें मैं मिलाऊंगा कोकोनट मिल्क। कितना मिलाएंगे? 100 एम एल। इसको पहले ऐसे कर लेते हैं। और ये एक अलग तरीका है खाने का अंगूर को, ठीक है। ये 100 एम एल के आसपास मैंने डाल दिया इसमें और इसको अच्छी तरह से अब मिला लेंगे। कोकोनट मिल्क थोड़ा सा मीठा होता है और ये जो अंगूर है ये भी मीठा है, तो इसलिए मैंने इसमें कोई स्टीविया वगैरह नहीं डाला है। आप देखिए कैसा लग रहा है, है ना बढ़िया। और ये प्रोटीन पाउडर जो है बहुत ही बढ़िया है, बहुत अच्छे से मिल जाता है। तो इन दोनों का मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक छोड़ दूंगा, आप जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। बहुत ही बढ़िया चीज़ है। ये देखिए कितना अच्छी तरह से मिल गया है, देखिए, वाह वाह वाह, मज़ा आ गया, ठीक है। और इसको मैं अभी खाता हूँ और इसको फास्ट फॉरवर्ड करके आपको दिखा देते हैं। टाइम आप देख सकते हैं, टाइम देखते रहिएगा यहाँ पे, ये लाइव टाइम चल रहा है यहाँ पे, है ना। ये देखिए बिल्कुल लाइव चल रहा है। और इसको मैं फास्ट फॉरवर्ड करके दिखा देता हूँ ताकि थोड़ा सा टाइम सेव हो। तो दोस्तों 100 ग्राम अंगूर खा लिया मैंने, काला अंगूर था, बहुत ही मीठा था, ठीक है। इसमें 18 ग्राम के आसपास आपको कार्बोहाइड्रेट मिलेगा और इसमें ग्लूकोज बहुत होता है, तो जैसे ही आप खाएंगे तो आपकी sugar में घुल के आपकी शुगर बढ़ा सकता है। तो इसीलिए फैट, और प्रोटीन के साथ हमेशा कंबाइन करके खाइए। ये फैट का सोर्स है कोकोनट मिल्क, और वे प्रोटीन प्रोटीन का सोर्स है। और ये सारे चीज़ जो मैं आपको सिखा रहा हूँ कैसे फूड कंबाइन करके खाना है, यही है diaafit diet. तो diaafit diet क्या है? ये एक सिस्टम है, एक कैलकुलेशन है, एक प्रोसेस है जिसमें सबसे पहले आपको total daily energy expenditure calculate करना है। उसका 26% या उसके नीचे आपको कार्बोहाइड्रेट से लेना है। 1.5 से लेके 2 ग्राम पर केजी बॉडी वेट आपको प्रोटीन से लेना है, और जो रिमेनिंग कैलोरीज है वो आपको हेल्दी फैट से लेना है। हेल्दी फैट कहाँ से मिलेगा? इसमें कोकोनट मिल्क से, ठीक है, इससे, ठीक है, ये इससे आपको प्रोटीन मिलेगा, इससे आपको कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। तो एक कंबाइन करके जब आप खाना खाएंगे तो आपकी शुगर नहीं बढ़ेगा, और यही diaafit diet का कमाल है। अभी आप देख सकते हैं टाइम जो हो गया है बारह बज के चौंतीस मिनट। तो मैं दो बज के चौंतीस मिनट पे अपनी ब्लड शुगर लेवल चेक करूंगा और वो मेरा पीपी ब्लड शुगर होगा, और देखूंगा कि दो घंटे बाद मेरा शुगर लेवल बढ़ता है या घटता है। काफ़ी लोगों को काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है, ठीक है, तो बहुत सारे सवाल रहते हैं उनके मन में। तो अगर आपके मन में भी कोई डाउट है, कोई सवाल है diabetes को लेके, इंसुलिन रेजिस्टेंस को लेके, diaafit diet को लेके, तो आप diabetes DARBAR में जुड़ सकते हैं। Diabetes DARBAR कहाँ लगता है? Diabetes DARBAR लगता है diaafit app में। diaafit app का link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। diaafit app को डाउनलोड करिए, Google Play Store से डाउनलोड करिए और diabetes DARBAR में enroll करिए। Diabetes DARBAR में जब आप enroll करेंगे तो आप मेरे से one-to-one discussion कर सकते हैं। कोई भी सवाल आपका हो आप सवाल पूछ सकते हैं और हर सवाल का जवाब मैं Diabetes DARBAR में देता हूं। तो अगर आपने अभी तक diaafit app को डाउनलोड नहीं किया है तो अभी के अभी डाउनलोड कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में आपको link मिल जाएगा। इन दोनों प्रोडक्ट्स का बाइंग link भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगर आप इसको ख़रीदना चाहते हैं तो आप ख़रीद सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में link आपको मिल जाएगा। ठीक है, मैं मिलूँगा आप लोगों से एग्जैक्टली दो घंटे बाद, और दो घंटे बाद देखूंगा कि ये खाने के बाद, ये चीज़ खाने के बाद शुगर बढ़ती है या घटती है। यूजुअली अंगूर खाने से शुगर बढ़ जाती है, लेकिन आज हमने इसको कंबाइन करके खाया है तो दो घंटे बाद देखूंगा कि शुगर बढ़ता है या घटता है। तो मैं मिलूंगा आप लोगों से एग्जैक्टली दो घंटे बाद।
Two hours later.
तो दोस्तों दो घंटा हो चुका है मुझे 100 ग्राम अंगूर खाए हुए। 100 ग्राम अंगूर में आपको 18 ग्राम कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। अंगूर का ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो है 53, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इसमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है, प्रोटीन और फैट नहीं होता है। इसलिए मैंने प्रोटीन और फैट अलग सोर्स लिया था। प्रोटीन का सोर्स जो था वो था वे प्रोटीन और फैट का सोर्स जो था वो था कोकोनट मिल्क। दोनों का link जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और जब भी आप कंबाइन करके खाएंगे, diaafit diet को फॉलो करेंगे तो आपकी शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा। अभी दो घंटा हो गया है, ठीक है, अंगूर खाए हुए, और दो घंटे बाद आइए शुगर चेक करते हैं। मेरा दो घंटा पहले जो रीडिंग था वो रैंडम ब्लड शुगर था उस समय मेरा 112 आया था, ठीक है ना, 112 था। और अभी जो रीडिंग होगा वो पीपी रीडिंग होगा। और आप टाइम देख सकते हैं, आप टाइम देखिए, दो बज के उनतीस मिनट हो गया है, ठीक है, दो बज के उनतीस मिनट यानी कि दो घंटा हो चुका है। और ये मेरा पीपी ब्लड शुगर होगा। तो एक स्ट्रिप लगाते हैं, ये ग्लूकोमीटर बिल्कुल रेडी है, ये हमने प्रिक कर दिया। ओह, इधर से खून नहीं आया। बार बार एक ही जगह पे प्रिक मत करिए तो खून नहीं आता है, ठीक है। कैलस फॉर्मेशन होने का भी चांसेस रहता है, तो अलग-अलग जगह से आप प्रिक करिए। तो इस उंगली से करता हूँ अभी प्रिक। ओके, आ गया है खून और ये काउंटडाउन शुरू। तो आप देखिए 104, 112 था मेरा और अभी जो आया है 104। ये देखिए आपके सामने मैंने किया है अंगूर खा के 104 आया है। तो ये है कमाल diaafit diet का। diaafit diet को अगर आप फॉलो करेंगे तो मीठे से मीठा फल भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आप सिर्फ अंगूर खाएंगे तो आपकी शुगर लेवल बढ़ेगा। और यही चीज़ मैं आप लोग को सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। ये देखिए 104 है। जब भी आप कार्बोहाइड्रेट को प्रोटीन और फैट के साथ मिला के खाएंगे आपकी शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा। और इसको अगर मैं 10-20% वेरिएशन भी मान लूँ, मान लीजिए कि 20% ज़्यादा भी होता है, तो 20% ज़्यादा भी अगर होता है तो आप समझ लीजिए 20 एक्स्ट्रा हो जाएगा, यानी कि 124, फिर भी 140 के नीचे है। तो diaafit diet को ज़रूर फॉलो करिए। diaafit diet को फॉलो करेंगे तो diabetes रिवर्स कर सकते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ इंसुलिन रेजिस्टेंस है उसको भी ठीक कर सकते हैं, प्री diabetes को रिवर्स कर सकते हैं। और अगर आप खुद से अपना diabetes रिवर्स नहीं कर पा रहे हैं, इंसुलिन रेजिस्टेंस को ठीक नहीं कर पा रहे हैं, तो आप हमारा कोचिंग प्रोग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। कैसे कोचिंग प्रोग्राम ज्वाइन करना है, नीचे जो नंबर दिख रहा है इस नंबर पे फ़ोन करके हमारा कोचिंग प्रोग्राम के बारे में आप पता करिए। कोचिंग में ज्वाइन करेंगे तो हम आपको कस्टमाइज डाइट प्लान बना के देते हैं, जो आपको बहुत सारे वीडियोस में समझाते हैं। वो चीज़ हम आपकी आसान कर देते हैं, हम आपकी पूरी customised diet plan diaafit diet के हिसाब से बना के देते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है डर के मारे अंगूर नहीं खाते हैं। अंगूर diabetes के मरीज़ भी खा सकते हैं। कैसे खाना है, ठीक है, वो जानना बहुत ज़रूरी है। diaafit diet को फॉलो करके खाएंगे तो नहीं बढ़ेगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। रोज़ आप लोगों के लिए प्रिक कर रहे हैं, बार बार प्रिक कर रहे हैं, तो यहाँ तक वीडियो को देख लिया, अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिए।
और चैनल में पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे ताकि मेरे हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो उम्मीद करता हूं इस वीडियो से भी आपने कुछ ना कुछ अच्छा सीखा होगा। मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।